हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो हम यहाँ पर देखिए घर से निकल चुके हैं और हम लोग जा रहे हैं यहाँ एक साकेत में पार्क है, तो वहीं पर हम लोग जा रहे हैं घूमने के लिए। वैसे तो हमारा प्लान था कहीं और जाने का, लेकिन लास्ट टाइम पे कैंसिल हो गया, जिसकी वजह से तो हमने सोचा चलो यहीं चलते हैं। और आज है मेरी बेटी का birthday, तो आप लोग भी अपना ब्लेसिंग दे दीजिएगा। और उसी का डिमांड था कि कहीं पे घुमाने लेके चलो। वैसे तो प्लान बना था कहीं और का, जो कि काफ़ी अच्छा जगह था, लेकिन लास्ट टाइम पे वो कैंसिल हो गया। तो किस वजह से कैंसिल हुआ वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो अचानक से यही सोचा तो हमने चला, हमने सोचा चलो यहीं इसी पार्क में चलते हैं। यहाँ पर मैं फ़र्स्ट टाइम आई हूँ, मुझे कुछ नहीं पता ये कैसा है, पार्क नहीं है, लेकिन हमने सुना है कि काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ देखिए जिस जहाँ पर हमें जाना था वहाँ हम आ गए। और इस पार्क का नाम देखिए यहाँ पर बोर्ड पर लिखा हुआ है और इसका नाम मैं अभी आपको आगे बताऊँगी। यहाँ पर देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, आप लोगों को आप लोग को समझ में आ गया तो बताइए कमेंट में हमें। और यहाँ पर है एंट्री गेट, तो यहीं से आपको एंट्री करना होगा। और यहाँ पर टिकट लगता है, तो पर पर्सन आपको थर्टी फाइव रुपीज़ आपको लगेगा। एक मेंबर का पैंतीस रुपये लगते हैं टिकट के। और इसके बाद ही आप एंट्री कर सकते हैं। तो हमने पहले लिया यहाँ पर टिकट और इसके बाद देखिए यहाँ पर जो गार्ड बैठे हैं वो आपके बैग वगैरह चेक करेंगे। तो हम भी अपना यहाँ पर आ गए हैं बैग चेक करवाने के लिए, लेकिन इनको मिला कुछ भी नहीं इसमें। तो अगर आपके पास बैग वगैरह है तो वो अच्छे से यहाँ पर ये चेक करेंगे, अच्छे से मतलब चैन वैन खोल के अच्छे से चेक करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए मेरा भी बैग यहाँ पर चेक हो रहा है, जिसमें कुछ भी नहीं मिला, बस एक पानी का बोतल था, बस थोड़ा बहुत सामान था। इसके बाद हम करेंगे यहाँ से एंट्री। और एंट्री करने के बाद आपको दिखाते हैं कि ये पार्क कैसा है। तो जैसे ही हमने एंट्री किया तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे आपको तरह तरह के दिखेंगे फूल, जो कि काफ़ी ज़्यादा सुंदर दिख रहे हैं और फ़ोटो खिंचवाने के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो फ़ोटो खिंचवाने के लिए या फिर रील बनाने के लिए आपको काफ़ी यहाँ पर सुंदर सुंदर नज़ारे मिल जाएंगे। और जैसे ही हम थोड़ा और एंट्री करते हैं, मतलब थोड़ा और अंदर जाते हैं, तो फिर देखते हैं ये पार्क ना मुझे लगता है किसी और के लिए ही बना है, मतलब ये पार्क है कपल के लिए। मैंने यहाँ पर नोटिस किया बहुत ही कम आए थे फैमिली में लोग वाले जो थे, मतलब फैमिली वाले बच्चों के साथ जो है बहुत ही कम आए थे, मुश्किल से चार पांच ही होंगे, ज़्यादा कपल ही थे। तो यहाँ पर बच्चों को ले लेके आना वैसे ऐसे माहौल में थोड़ा ठीक नहीं, वैसे तो कोई दिक्कत नहीं थी, सब घूम ही रहे थे। और साइड एरिया में मुझे नहीं पता क्या हो रहा था नहीं हो रहा था, वो मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगी। और यहाँ पर देखिए वैसे तो बीच में आपको घूमते ही सब नज़र आएंगे, फिर भी बच्चों को लेके आना थोड़ा सा मुझे लगता है सही नहीं है। तो मैं तो यहाँ पर फर्स्ट टाइम आई थी, मुझे नहीं पता था, तो मैं आप लोग को बता देती हूँ।
और चलते हैं और अंदर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ देखिए इसी तरह का आपको नज़ारे दिखेंगे जो कि काफ़ी सुंदर सुंदर से दिख रहे थे। और सबसे यहाँ पर अच्छा था कि रील बनाने में काफ़ी आपको अच्छा अच्छा व्यूज़ मिल जाएगा काफ़ी। और यहाँ पर आप वॉक कर सकते हैं, पार्क में बैठ सकते हैं, टाइम पास कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों के लिए काफ़ी अच्छा है, लेकिन मुझे नहीं पता, मुझे यहाँ पर बहुत ही कम बच्चे दिखे जो कि बच्चों के साथ आए थे, वैसे बहुत कम ही दिखे मुझे फैमिली वाले लोग। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर कपल ही थे। तो आप लोग भी आना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और चलिए आपको आगे थोड़ा घुमाते हैं। मुझे तो वैसे पार्क काफ़ी अच्छा लगा, जो मतलब सुंदर सुंदर नज़ारे थे ना, काफ़ी सुंदर लग रहे थे देखने में और काफ़ी ज़्यादा शांत, साफ़ सुथरा काफ़ी अच्छा था। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं था। और यहाँ देखिए हम आ गए थे थोड़ा और आगे, जो कि साइड एरिया, थोड़ा सा जंगल एरिया था। और यहाँ आके आपको अलग अलग तरह के नज़ारे दिखेंगे। तो जंगल में मंगल होते हुए आप अच्छे से देखेंगे यहाँ पर। तो मैं जैसे ही यहाँ पर आई फिर मैं वहाँ से वापस चली गई, क्योंकि बच्चे थे साथ में, तो आप लोग समझ जाइए। तो फिर हम लोग आ गए वापस। देखिए इधर हम लोग गेट की तरफ़ जा रहे थे, तो हम लोग बस पे बीच बीच से ऐसे ही सामने से घूम के ज़्यादा अंदर की तरफ़ हम लोग नहीं गए। फिर घूमने के बाद हम लोग फिर बाहर चले गए थे। तो यहाँ पर जहाँ भी आप देखेंगे ना यही सब चीज़ें हैं। और ये थोड़े बहुत झूले वाले भी लगे हुए हैं बच्चों के लिए वैसे, लेकिन बच्चों को मैंने ज़्यादा इसमें देखा ही नहीं, बहुत ही कम थे। और यहाँ देखिए फ्लावर कितने रंग बिरंगे फूल अच्छे अच्छे खिले हुए हैं जो कि काफ़ी सुंदर दिख रहे थे। और फिर हम लोग आगे वापस से यहीं पर देख सकते हैं जो एग्जिट का गेट है वहीं पर। और हमने काफ़ी सारा रील बनाया, काफ़ी सारे फ़ोटो खींचे। और इसके बाद हम चलेंगे बाहर। तो देखने में काफ़ी सुंदर है ये पार्क और काफ़ी शांत भी है। और आप लोग अगर रिलैक्स करने के लिए यहाँ पर आना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और मैं आपको एक बात बता दूँ कि ये यहाँ पर ज़्यादातर कपल ही आते हैं, तो अगर आप बच्चों के साथ आना चाहते हैं तो सोच समझ के आइएगा। मैं तो वैसे बच्चों के साथ दोबारा यहाँ नहीं जाना चाहूँगी, क्योंकि आप लोग समझ सकते हैं ज़्यादातर कपल ही गए जाते हैं तो फिर वहाँ पर अच्छा नहीं लगता ऐसे। तो इस पार्क का नाम है the garden of five sense. तो इसी पार्क में हम लोग गए थे। और अगर आप लोग यहाँ पर पहले कभी गए हैं तो कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। और नहीं गए हैं तो जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, लेकिन हाँ दो लोग ही जाइएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ देखिए हम लोग आ गए हैं बाहर। यहाँ से हमें लेना है मेट्रो तक के लिए ऑटो आपको मिलेगा, या फिर आपका आपको यहाँ पर ऑटो मिल जाएगा बाहर निकलते ही मेट्रो के लिए। और फिर हम लोग यहाँ पर जाएंगे मेट्रो तक, उसके बाद मेट्रो से जाएंगे घर। तो आए थे हम लोग ऑटो से ही और जाएंगे इधर से मेट्रो से। तो यहाँ पर हमने लिया ऑटो। जैसे ही थोड़े दूर बाहर निकलेंगे ना तो आपको यहाँ पर कम पैसे में ऑटो मिल जाएंगे। और गेट के गेट से निकलते ही ना वहाँ पर ज़्यादा पैसे मांगते हैं, तो ये चीज़ हमें पहले से पता है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा आगे गए, फिर हमने यहाँ पर ऑटो बुक किया। तो यहाँ पर जैसे गेट से निकलेंगे ना उससे आधे दाम में आपको यहाँ पर ऑटो मिल जाएंगे।
तो ये चीज़ मैंने भी आपको वीडियो में बता दी, आपको भी पता चल जाएगा। इसके बाद यहाँ देखिए हम आ गए हैं मेट्रो। इसके बाद यहाँ पर हो आती है खाने पीने की बारी, क्योंकि हमने अंदर कुछ नहीं खाया था, क्योंकि वो पार्क के अंदर ना काफ़ी महंगा मिलता है। तो आपको एक दो स्टॉल कोई कोई चीज़ की मिल जाएगी पार्क के अंदर भी, लेकिन वहाँ पर महंगा आपको मिलेगा। तो ये है साकेत मेट्रो के नीचे, जो कि खाने पीने की काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी अलग अलग तरह से तरीके की। जो भी आपको खाना पसंद है वो हर चीज़ यहाँ पर मिल जाएगी। तो सबसे पहले आते हैं गोलगप्पे की बारी, और मेरा गला ना थोड़ा सा ख़राब है, आप आवाज़ से समझ सकते हैं, और ये है गोलगप्पे का ही असर। तो मैंने गोलगप्पा खा लिया था, जिसकी वजह से मेरा गला हो गया था ख़राब। सबसे पहले खाया गोलगप्पा, उसके बाद खाया मलाई चाप, और ये हमने फ़र्स्ट टाइम बाहर का पिज़्ज़ा ट्राई किया था, जो कि मुझे बिल्कुल ही बेकार लगा था। मैं आपको कभी भी सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप बाहर से पिज़्ज़ा खाओ। तो पिज़्ज़ा आप डोमिनोज या पिज़्ज़ा हट से ही खाओ तो वह ज़्यादा अच्छा रहता है। और इसके बाद हम आ गए थे घर, और ये है birthday गर्ल, और यहाँ पर हो रहा है केक कट। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।